Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड के कई जिलों में आज और कल ओलावृष्टि को लेकर अलर्ट जारी। झारखंड के कई हिस्सों में रविवार की शाम हल्की बारिश हुई। बता दें राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में सोमवार को कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी और इस दौरान मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है। मौसम विभाग ने 10 और 11 जनवरी को होने वाली हल्की बारिश, मेघ गर्जन और ओलावृष्टि का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हालांकि गेहूं की फसल को फायदा होगा, जबकि मटर, सरसों, आलू, अन्य तरह की सब्जियों की खेती में खड़ी फसल और पौधों के नुकसान की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार 11 से लेकर 15 जनवरी तक राज्य के कई स्थानों पर हल्की बारिश के आसार हैं। बता दें राजस्थान में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन का झारखंड के उत्तर पश्चिम भाग से प्रवेश होने से रविवार को दोपहर के बाद शाम तक बादल छाए रहे। झारखंड के स्कूलों में जल्द शुरू होगी मैट्रिक और इंटरमीडिएट छात्रों के लिए ऑनलाइन क्लास। झारखंड के सरकारी स्कूलों में छात्र छात्राओं के लिए फिर से ऑनलाइन कक्षाएं शुरू होगी। बता दें ऑनलाइन कक्षा छठी से बारहवीं तक के लिए चलेगी, लेकिन मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं के लिए विशेष रूप से ऑनलाइन कक्षाएं चलेंगी। इसके लिए सोमवार को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग एसओपी जारी करेगा। बता दें राज्य में 5 अगस्त 2021 से नौवीं से बारहवीं की ऑफलाइन क्लास शुरू हुई थी, जबकि 24 सितंबर से छठी से आठवीं की स्कूलों में ऑफलाइन पढ़ाई शुरू की गई थी। इस दौरान इन कक्षाओं के लिए पूर्व में चल रही ऑनलाइन क्लास बंद कर दी गई थी। अब जब कोरोना संक्रमण के बढ़ने से बच्चे के लिए स्कूल बंद हो गए हैं और ऑफलाइन क्लास बंद हो गई तो ऑनलाइन क्लास शुरू होगी। झारखंड में कोरोना से राहत, चौंतीस सौ चौवालीस मरीज मिले, जबकि 1208 मरीज स्वस्थ हुए। झारखंड में कोरोना के चौंतीस सौ चौवालीस मरीज मिले हैं, जो रांची से ग्यारह सौ तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ बयालीस, बोकारो एक सौ छियासी, हजारीबाग बानवे, धनबाद एक सौ निन्यानवे, रामगढ़ दो सौ बत्तीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ चालीस, कोडरमा छियासी, पलामू एक सौ उनतीस, देवघर एक सौ पैंतीस, गुमला सत्रह, गिरिडीह चौबीस, खूंटी तिहत्तर, लातेहार पाँच, सिमडेगा अंठावन, सरायकेला खरसावां इकतीस, गढ़वा छियालीस, लोहरदगा बयालीस, चतरा तिहत्तर, गोड्डा उनचास, जामताड़ा सोलह, साहिबगंज चौहत्तर, दुमका चालीस और पाकुड़ से बारह मरीज मिले हैं। ट्रेन में यात्रा करने के लिए कोविड वैक्सीन की दोनों डोज जरूरी। देश में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, इससे झारखंड भी अछूता नहीं है। बता दें यहाँ सभी जिले इस समय कोरोना संक्रमण की चपेट में हैं। हर तरफ बढ़ते संक्रमण को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। बता दें मुख्यमंत्री आवास तक इस समय कोरोना संक्रमण की चपेट में है। ऐसे में रेलवे ने बड़ा फैसला लिया है। बता दें तमिलनाडु सरकार के गृह विभाग ने बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए कुछ दिशा निर्देश जारी किया था। इसको ध्यान में रखकर चेन्नई रेल मंडल ने आदेश दिया है कि वही लोग ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं जिन्होंने कोविड वैक्सीन की दोनों डोज ले ली है। इस नई व्यवस्था के बाद अब झारखंड में भी रेलवे इस नई व्यवस्था को लागू करने पर विचार कर रहा है।
मौसम विभाग का अलर्ट, खेत में जाने वाले किसान रहे सावधान। रविवार की शाम हुई बारिश के बाद कृषि विभाग, मौसम विभाग एवं पर्यावरण विज्ञान विभाग सतर्क हो गया है। बता दें, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के नोडल अफसर ए वदूद ने किसानों के हित के लिए बाकायदा मौसम खेती परामर्श बुलेटिन जारी कर किसानों को पहले से ज़्यादा सतर्क हो जाने की सलाह दी है। मौसम विभाग ने आज और कल सूबे के कई हिस्सों में गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग की रिपोर्ट में इस बारिश का असर फ़सल पर भी पड़ने की बात कही गई है। यही नहीं, पशुपालकों से भी खुली जगह में आगामी तीन दिनों तक वज्रपात होने की संभावना को लेकर पशु नहीं चराने की सलाह दी गई है। पीएम मोदी का काफिला रोके जाने के विरोध में भाजपा ने बनाई मानव श्रृंखला। पिछले दिनों पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूक का मामला सामने आया था। बता दें, बीच रास्ते से पीएम के काफिले को सुरक्षा कारणों से पंजाब से वापस लौटना पड़ा था। इस पर मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच चुका है। बता दें, प्रदेश भाजपा ने इस घटना के लिए कांग्रेस नेतृत्व पर सवाल खड़ा किया है। सोमवार को घटना के विरोध में पार्टी ने रांची में पार्टी कार्यालय के सामने मानव श्रृंखला बनाई। रांची सांसद संजय सेठ, पूर्व सीएम और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, रघुवर दास, पूर्व मंत्री और विधायक अमर कुमार बावरी उपस्थित थे। झारखंड में औसत से अधिक बारिश, फिर भी शुद्ध पेयजल पहुँचाने में पिछड़ा झारखंड। झारखंड में औसतन 1400 मिमी के आसपास साल में बारिश होती है। बीते साल तो झारखंड के कई शहरों में मानसून के दौरान सामान्य से भी अधिक बारिश दर्ज की गई। इसके बावजूद यहाँ के लोगों को स्वच्छ पेयजल नहीं मिल पा रहा है। बता दें, शुद्ध पानी पहुँचाने के मामले में झारखंड देश के तैंतीसवें राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में पिछड़े तीन राज्यों में शामिल है। बता दें, केंद्रीय पेयजल एवं स्वच्छता एवं जल शक्ति मंत्रालय की ओर से देश भर में जल जीवन मिशन चलाया जा रहा है। इसके तहत 2024 तक देश के हर घर में नल जल पहुँचाने का लक्ष्य रखा गया है। झारखंड में जल जीवन मिशन की प्रगति अच्छी नहीं है। झारखंड में अब तक लक्ष्य का सिर्फ़ सत्रह प्रतिशत ही हासिल किया जा सका है। रांची में इकसठ लाख रुपए के साथ पीएलएफआई का नक्सली गिरफ़्तार। लेवी के इकसठ लाख रुपए के साथ पीएलएफआई उग्रवादी को धुरवा से पुलिस ने रविवार को गिरफ़्तार किया है। बता दें, एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को सूचना मिली थी कि पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के लिए वसूले गए लेवी के पैसे के साथ उग्रवादी धुरवा में छिपा हुआ है। इसी सूचना पर उन्होंने धुरवा इंस्पेक्टर के नेतृत्व में टीम गठित की। इसके बाद संभावित ठिकाने पर छापेमारी कर रुपए भरे बैग के साथ उग्रवादी को पकड़ा गया। देवघर में मनरेगा मटेरियल के भुगतान की स्थिति खराब। मनरेगा में मटेरियल के भुगतान की स्थिति देवघर में काफ़ी बदतर है। बता दें, देवघर ज़िले में करीब चार माह से मनरेगा के मटेरियल की राशि का भुगतान नियमित तौर पर नहीं हुआ है। पूरे ज़िले में कुल सत्रह करोड़ रुपए मनरेगा के मटेरियल की राशि का बकाया है। बड़ी बकाया राशि होने की वजह से मनरेगा में कई पक्का वर्क की योजनाओं का काम रुक गया है। बता दें, इसमें पक्का नल निर्माण, सिंचाई कूप निर्माण, पशु शेड, बकरी शेड व मुर्गी शेड आदि योजनाओं का निर्माण शामिल है।
झारखंड की कोयला नगरी धनबाद में भूकंप के झटके हुए महसूस। झारखंड की कोयला नगरी धनबाद में रविवार की रात एक बजकर इकतीस मिनट पर भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। शहरी हिस्सों में लोगों ने कंपन महसूस किया। बता दें, यह दो से तीन सेकंड का बताया जा रहा है। कुछ लोगों ने इस सूचना को तुरंत बाद सोशल मीडिया पर शेयर भी कर दिया। हालाँकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। बता दें, झारखंड की कोयला नगरी धनबाद में भूकंप के झटके महसूस किए गए। जानकारी के अनुसार रविवार की रात एक बजकर इकतीस मिनट की घटना बताई जा रही है। पाकुड़ के बीडीओ को ठग ने लगाया चार लाख का चूना। पश्चिम बंगाल के एक ठग ने झारखंड के पाकुड़ जिले के महेशपुर बीडीओ उमेश मंडल से ठगी की है। उन्हें सोना बताकर पीतल का 450 सिक्के बेच दिए। बता दें, इसके जरिए इनसे चार लाख रुपए की ठगी कर ली गई है। महेशपुर बीडीओ उमेश मंडल ने इस बाबत थाने में लिखित शिकायत दर्ज कराई है। इसके बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। बता दें, झारखंड के पाकुड़ जिले के महेशपुर बीडीओ उमेश मंडल ठगी के शिकार हुए। पश्चिम बंगाल के ठग ने उन्हें सोने के सिक्के के नाम पर पीतल के सिक्के देकर उन्हें चार लाख रुपए का चूना लगा दिया है। बोकारो में भीषण सड़क हादसा, ट्रेलर ने कुचला चार की मौत। झारखंड के बोकारो में दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। घटना बोकारो के पेटरवार थाना क्षेत्र एनएच तेईस लुकैया सगुना पेट्रोल पंप के पास रविवार रात की है, जहां पिकनिक मनाकर लौट रहे दो ऑटो को ट्रेलर ने रौंद दिया, जिससे चार लोगों की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि पंद्रह लोग घायल हो गए। घायलों को रिम्स व सदर अस्पताल रांची में भर्ती कराया जा रहा है। बता दें, घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने रामगढ़ बोकारो मुख्य मार्ग को जाम कर रखा है। हजारीबाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल से ऑक्सीजन पाइप की चोरी। कोरोना की तीसरी लहर के बीच हजारीबाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल से एक बुरी खबर आई है। बता दें, यहाँ चोरों ने कोरोना से लड़ाई के लिए लगाई गई ऑक्सीजन पाइप की चोरी कर ली है। जानकारी के मुताबिक उन्नीस बेड से ऑक्सीजन पाइप गायब कर दिए गए हैं। सोमवार सुबह इसकी सूचना मिलने के बाद अस्पताल प्रबंधन ने मामले की पड़ताल शुरू कर दी है। बताया जाता है कि इसमें किसी कर्मचारी की मिलीभगत भी हो सकती है। एक एक करके सभी बेड से पाइप खोल लिए गए। इस घटना के बाद से अस्पताल प्रबंधन भी सकते में है। कोरोना का कहर, धनबाद रेल मंडल में पचहत्तर सौ इकतालीस यात्रियों ने रद्द कराई टिकट। कोडरमा जंक्शन करीब 26 सदस्यों के रोटरी क्लब कोडरमा का एक दल 6 जनवरी को उड़ीसा के पुरी जाने के लिए पुरुषोत्तम एक्सप्रेस में आरक्षण करवाया था। वहां रोटरी का राष्ट्र भर का सम्मेलन होना था। बता दें, कोरोना के तीसरे लहर की वजह से रद्द कर दिया गया। बढ़ते कोरोना संक्रमण के साथ अब लोग अनावश्यक यात्रा से दूरी बना रहे हैं। इस मौसम में शहर दर शहर लग रहे नाइट कर्फ्यू और सेमी लॉकडाउन के कारण लोग सैर सपाटे के अपना यात्रा कार्यक्रम रद्द करा रहे हैं। बता दें, कोडरमा के रास्ते होकर चलने वाली वीवीआईपी ट्रेन राजधानी सहित कई एक्सप्रेस ट्रेनों में तत्काल टिकट की मारामारी भी अब नहीं हो रही। जिन्हें बहुत जरूरी है वैसे यात्री अब करंट टिकट लेकर ही लंबी दूरी की ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं।
एचईसी में कामगारों ने मुख्यालय जाम किया। सात माह के वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी के कामगारों ने सोमवार को मुख्यालय जाम कर दिया है। बता दें, कामगार सुबह आठ बजे से ही मुख्यालय के पास जमा हो गए और नारेबाजी करने लगे। कामगारों की मांग है कि एचईसी प्रबंधन हर हाल में दो माह का बकाया भुगतान करे, टूल डाउन हड़ताल के दौरान वेतन दिया जाए, उन पर किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जाए, साथ ही कैंटीन भत्ता का भुगतान किया जाए। जबकि प्रबंधन सिर्फ डेढ़ माह का वेतन भुगतान करने की बात कह रहा है, लेकिन प्रबंधन की ओर से इसका कोई आदेश जारी नहीं किया जा रहा है और न ही यूनियनों के साथ वार्ता की जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.